नमस्कार, welcome you all once again. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे बीएससी पार्ट फर्स्ट के लिए जो हमने यूनिट सेकंड शुरू किया, आज हम उसमें सिर्फ सेवनटीन लेक्चर्स ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। आज हमारा 18th लेक्चर है, ठीक है। हम लोग ऑलमोस्ट यूनिट के एंड पर हैं, ये यूनिट जस्ट ख़त्म ही होने वाली है। तो हमने अब तक क्या-क्या पढ़ चुका है एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। हम लोगों ने समावयवता पढ़ी थी, समावयवता के टाइप देखे। उसके बाद हम लोगों ने ज्यामिति, ओ सॉरी, प्रकाशिक समावयवता को, यानी जो विन्यासी समावयवता थी उनको डिटेल में पढ़ा। उसमें प्रकाशिक समावयवता को हमने बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ा। हमने आर एस नोमेनक्लेचर सीखा, हमने देखा कि कब मॉलिक्यूल प्रकाशिक समावयवता प्रदर्शित करेगा और कब नहीं करेगा, ठीक है। हमने क्या-क्या देखा, हमने आर एस करना सीखा, फिशर में आर एस करना सीखा, वेज में आर एस करना सीखा। हमने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्रोजेक्शंस देखे कि फिशर, साहॉर्स, न्यूमैन, सभी तरह के प्रोजेक्शंस देखे। फिर जो हमने कल जो लास्ट लेक्चर पढ़ा था उसमें हमने क्या देखा था, ई जेड और सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म, यानी कि ज्यामितीय समावयवता, जिसमें हम दो तरह के नॉमेनक्लेचर करते हैं, या तो मॉलिक्यूल को सिस ट्रांस में क्लासीफाई करते हैं या तो फिर ई जेड में क्लासीफाई करते हैं। तो वहाँ हमने देखा था कि कैसे हम सिस ट्रांस और मॉलिक्यूल्स को ई जेड में क्लासीफाई करेंगे, ठीक है। अब हम जो देखने वाले हैं वो है हमारा लास्ट चल रहा है, लास्ट जो बची हुई है, सारी समावयवता देख ली, बस एक बची हुई है। अब कौन सा है, संरूपण समावयवता, अब उसको डिटेल में पढ़ना बाकी है। तो अब हम जो देखने वाले हैं वो है संरूपण समावयवता, Conformational isomerism. Conformational isomerism देखते हैं क्या है Conformational isomerism. तो जब हमने संरूपण आइसोमेरिज्म पढ़ी थी तो वहाँ पर हमने क्या देखा था, संरूपण बनते हैं, यानी कि मॉलिक्यूल के अलग-अलग कन्फर्मेशंस बनते हैं। कैसे बनते हैं, जब मॉलिक्यूल सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ रहता है ना, क्या है ये, कोई इधर भी कार्बन है, ये इधर भी कार्बन है, ठीक है, और बीच में क्या है हमारे पास, सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। क्या है हमारे पास, सिंगल बॉन्ड है, इधर कार्बन जुड़ा हुआ है, इधर कार्बन जुड़ा हुआ है। तो जो सिंगल बॉन्ड के अलोंग कार्बन क्या कर सकते हैं, उन पर अलग क्या करते हैं, रोटेशन होती हैं, मुक्त घूर्णन होते हैं, जिसकी वजह से जो ग्रुप जुड़े होते हैं कार्बन पर वो अलग-अलग विन्यासी त्रिविम में अलग-अलग व्यवस्थाएं ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है। और इसी को आपस में, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं हम विन्यासी, सॉरी संरूपण समावयवता। क्या होता है, सिंगल बॉन्ड से जो जुड़े रहते हैं कार्बन, उनमें क्या होता है, मुक्त घूर्णन होता है, और मुक्त घूर्णन की वजह से उन पर जो समूह जुड़े होते हैं वो अलग-अलग विन्यास ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है। और उन्हीं को हम क्या कहते हैं, संरूपण कहते हैं। और ये जो समावयवता है इसको हम क्या कहते हैं, संरूपण समावयवता। तो बेसिकली किसकी वजह से उत्पन्न होती है ये, मुक्त घूर्णन की वजह से उत्पन्न होती है। सिंगल बॉन्ड के अलोंग मुक्त घूर्णन, सिंगल बॉन्ड होगा और उस पर क्या होते हैं, मॉलिक्यूल्स जो जुड़े होते हैं वो फ्री रोटेशन करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि यह समावयवता, यहाँ लिख सकते हैं हम <coughs> किसकी वजह से उत्पन्न होती है? एकल बंध पर, सिंगल बॉन्ड पर, किसके पर? मुक्त घूर्णन, एकल बंध पर मुक्त घूर्णन के परिणाम स्वरूप, मुक्त घूर्णन के परिणाम स्वरूप क्या करते हैं? परमाणु विभिन्न व्यवस्थाएं ग्रहण कर लेते हैं। तो परिणाम स्वरूप परमाणुओं की विभिन्न, ठीक है, परमाणुओं की विभिन्न, इतना दिखाई देगा, हम्म, परमाणुओं की विभिन्न सापेक्ष त्रिविम व्यवस्थाएं, विभिन्न सापेक्ष त्रिविम व्यवस्थाएं, विभिन्न सापेक्ष त्रिविम व्यवस्थाएं जो एक दूसरे में, जो एक दूसरे में आसानी से परिवर्तित हो जाती हैं, आसानी से परिवर्तित हो जाती हैं, ठीक है, एक दूसरे में आसानी से परिवर्तित हो जाती हैं, उन्हें क्या कहते हैं हम? उन्हें हम संरूपण कहते हैं, उन्हें संरूपण, संरूपण या इनको रोटामर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रोटामर्स। संरूपण, संरूपण का मतलब कन्फर्मर्स या इन्हें कन्फर्मर्स या चक्रण समावयवी, चक्रण समावयवी मतलब रोटामर्स, रोटामर्स भी कहते हैं। इसका मतलब किसकी वजह से उत्पन्न होते हैं? मुक्त घूर्णन की वजह से। जब परमाणु में क्या होगा? मुक्त घूर्णन होगा, तो वहां पर क्या होगा? ये मुक्त घूर्णन है, मुक्त घूर्णन की वजह से फ्री रोटेशन है, तो मॉलिक्यूल क्या करेगा? तुरंत तुरंत एक दूसरे में चेंज होता रहेगा। कभी एक्लिप्स्ड होगा, कभी स्टैगर्ड हो जाएगा, फिर एक्लिप्स्ड हो जाएगा, फिर स्टैगर्ड हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है? एक दूसरे में परिवर्तन बहुत फास्ट होता है, क्योंकि सिंगल बॉन्ड है, रोटेशन चलती रहेगी, तो एक दूसरे में परिवर्तन भी क्या होगा? चलता रहेगा। इसलिए इनको रोटामर्स भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रोटामर्स, क्योंकि इसमें रोटेशन चलती रहती है, रोटेशन की वजह से ये एक समावयवी दूसरे में परिवर्तित होता है, इसलिए इनको रोटामर्स भी बोलते हैं। और इनको क्या बोलते हैं? कन्फर्मर्स भी बोलते हैं। ठीक है, तो हम अलग-अलग कन्फर्मर्स के थ्रू हम इसको समझेंगे। समझेंगे इनको कैसे समझेंगे? अलग-अलग कन्फॉर्मर्स पढ़ेंगे हम, ईथेन के पढ़ेंगे, ब्यूटेन के पढ़ेंगे, साइक्लोहेक्सेन के कन्फॉर्मर्स पढ़ेंगे, ठीक है, उनके साथ हम समझेंगे। क्योंकि जस्ट because इनमें क्या होती है, फ्री रोटेशन होती है, और फ्री रोटेशन की वजह से ये एक दूसरे में बहुत जल्दी इंटर कन्वर्ट होते हैं, यानी एक दूसरे में बहुत जल्दी चेंज होते हैं, है ना, एक दूसरे में बदलते हैं। एक समावयव तुरंत दूसरे में चेंज हो जाएगा। तो अगर हमारे पास मिक्सचर हो जिसमें संरूपण समावयवी हो, यानी कि कन्फॉर्मर्स हो, और एक मिक्सचर दे दे, हमसे बोले कि इनमें से दोनों समावयवी को आपको अलग करना है, तो उनको अलग करना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जैसे ही हम एक को अलग करने जाएंगे तब तक वो दूसरे में परिवर्तित हो जाएगा, दूसरे को अलग करने जाएंगे तब तक वो पहले में परिवर्तित हो जाएगा। यानी कि जब तक हम उसको परिवर्तित, मतलब जब तक हम उसको अलग करेंगे तब तक तो वो अपना रूप चेंज कर चुका होगा, दूसरे में चेंज हो चुका होगा। इसलिए इनको आइसोलेट करना ना बहुत मुश्किल होता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इनके या इनको मिश्रण से विलग करना, मिश्रण में से विलग करना, आइसोलेट करना बहुत क्या होता है, बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, इनको हम आसानी से सेपरेट नहीं कर सकते। अब हम इसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे अलग-अलग एग्जाम्पल्स लेके। जब हमने संरूपण समावयविता पढ़ी थी वहाँ पर भी हमने एग्जाम्पल्स को लेके थोड़ा बहुत समझाया था, थोड़ा सा समझाया था। अभी उस चीज़ को हम क्या करेंगे, डिटेल्स में समझेंगे। तो सबसे पहले हम लेंगे एग्जाम्पल्स, अगर हमें आपको समझना है तो सबसे पहले हम देखेंगे किसके, इथेन के। क्या होगी, इथेन, या जिसको बोलेंगे आप एथेन के संरूपण। सबसे पहले जो हम देखेंगे वो है एथेन के संरूपण, कन्फॉर्मर्स ऑफ इथेन। ठीक है, इथेन के कौन कौन से कन्फॉर्मर्स बनेंगे, तो ये हम पहले भी बता चुके हैं, फिर से बताते हैं, तो दोबारा से डिटेल में पढ़ लेते हैं। इथेन, इथेन क्या होता है, इथेन होता है ये C S three single bond C S three, carbon है, दो कार्बन, दो कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड है। लेकिन इथेन से पहले तो ये भी आता है भाई मीथेन, तो क्या मीथेन के कन्फॉर्मर्स होते हैं? नहीं भाई, मीथेन के कन्फॉर्मर्स कैसे होंगे, ये तो sorry C H four methane, इसके कन्फॉर्मर्स कैसे होंगे, ये तो अकेला ही है, एक ही कार्बन है और कार्बन कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होना जरूरी है, तभी तो रोटेशन पॉसिबल होगी। तो मीथेन के हम कन्फॉर्मर्स नहीं पढ़ सकते, लेकिन इथेन में कार्बन और कार्बन के बीच में क्या होता है, सिंगल बॉन्ड होता है। तो यहाँ पर हम इसके कन्फॉर्मर्स पढ़ सकते हैं। इसके दो कन्फॉर्मर्स होते हैं, कितने कन्फॉर्मर्स, दो, एक होता है ग्रसित और दूसरा होता है सांत्रित, जिसको हम बोलते हैं एक्लिप्स, और दूसरा होता है स्टैगर्ड। ठीक है, एक होगा एक्लिप्स और दूसरा होगा स्टैगर्ड। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, ये हमारा इथेन है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि क्या लिख सकते हैं कि इथेन के, इथेन के संभव, संभव संरूपण, संभव संरूपणों को क्या कहते हैं हम, ग्रसित यानी कि एक्लिप्स्ड, और दूसरा होता है स्टैगर्ड, जिसे हिंदी में बोलते हैं हम सांत्रित।
सांत्रित यानी स्टैगर्ड। ठीक है, तो ईथेन के संभव संरूपणों को ग्रसित और स्टैगर्ड कहते हैं। यहाँ पर दो कन्फॉर्मर्स बनेंगे इसके, एक तो होगा एक्लिप्स्ड फॉर्म में, दूसरा क्या होगा स्टैगर्ड फॉर्म में। जैसा कि हमको दिख रहा है ईथेन, ईथेन में क्या होता है, एक कार्बन परमाणु से कितने हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, तीन हाइड्रोजन, और ये दूसरे कार्बन परमाणु से सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, इस पर भी कितने हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, तीन हाइड्रोजन। ठीक है, अब हम इसको रिप्रेजेंटेशन में लिख सकते हैं, इसके लिए हम कोई सी भी रिप्रेजेंटेशन ले सकते हैं, न्यूमैन ले लो, साहॉर्स ले लो, दोनों से ही बताए जा सकते हैं कन्फॉर्मर्स। तो हम जो ज़्यादातर हम जो संरूपणों को बताने के लिए जो हम रिप्रेजेंटेशन लेते हैं वो कौन सी होती है, न्यूमैन होती है। कौन सी रिप्रेजेंटेशन का यूज़ करते हैं हम, न्यूमैन का यूज़ करते हैं, यानी कि हम इस मॉलिक्यूल को किस में बनाएंगे, न्यूमैन में बनाएंगे। ठीक है, तो इसके दो संरूपण बनेंगे, एक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड। लेकिन जब ये एक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड फॉर्म में जाता है तो बीच में कुछ और संरूपण भी बनते हैं, कुछ और व्यवस्थाएं भी बनती हैं, उनको हम क्या कहते हैं, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि क्या लिख सकते हैं कि ये दोनों तो चरम अवस्थाएं होती हैं। एक बात और, चरम अवस्थाएं, चरम अवस्थाएं मतलब ये तो मैक्सिमम कंडीशन है, ठीक है, चरम अवस्थाओं पर प्राप्त होती है। लेकिन इन दोनों से जब एक्लिप्स से स्टैगर्ड में जा रहा होगा या स्टैगर्ड से एक्लिप्स्ड में आ रहा होगा तो बीच में कुछ और कन्फॉर्मर्स भी बनते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, तो लिख सकते हैं हम कि इन चरम अवस्थाओं के अतिरिक्त, इन चरम अवस्थाओं के अतिरिक्त इन दोनों के मध्य अतिरिक्त इन दोनों के मध्य अनेक सापेक्ष, ठीक है, इन दोनों, इन चरम अवस्थाओं के अतिरिक्त इन दोनों के मध्य अनेक सापेक्ष व्यवस्थाएं संभव हैं, सापेक्ष व्यवस्थाएं संभव हैं, संभव हैं, जिन्हें हम क्या कहते हैं, जिन्हें, जिन्हें हिंदी में तो बोलते हैं विषम तलीय संरूपण, विषम तलीय संरूपण, हिंदी में तो बोलते हैं विषम तलीय संरूपण, और इंग्लिश में बोलते हैं इनको स्क्यू या गॉच फॉर्म भी बोलते हैं। ठीक है, एक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड तो चरम अवस्थाएं हैं, लेकिन जब स्टैगर्ड से एक्लिप्स्ड में जाता है मॉलिक्यूल और एक्लिप्स्ड से स्टैगर्ड में जाता है तो बीच में कुछ और चरम अवस्थाएं, कुछ और अवस्थाएं भी बनती हैं, कुछ और संरूपण भी बनते हैं, जिनको हम बोलते हैं विषमतलीय संरूपण या स्क्यू और गॉच फॉर्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्क्यू और गॉच फॉर्म। इतना लिखिए, फिर देखते हैं हम कि कैसे संरूपण बनेंगे इसके, कौन किस में चेंज होगा। इतना नोट कीजिए, ठीक है, नोट कीजिए कौन कौन से संरूपण बनते हैं, देखते हैं।
ठीक है, तो देखते हैं क्या संरूपण बनेंगे। ये है ethane, C S three C S three, carbon carbon के बीच सिंगल बॉन्ड है और कार्बन पर तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। तो हम इसके लिए जो रिप्रेजेंटेशन लेते हैं वो न्यूमैन लेते हैं। न्यूमैन में क्या होगा कि एक कार्बन को सामने मान लेते हैं, फ्रंट कार्बन मान लेते हैं, और एक कार्बन को बैक कार्बन, यानी ऐसा मानते हैं मॉलिक्यूल को, ऐसा है। ये वाला जो है सामने वाला कार्बन है, ये जो है पीछे वाला कार्बन है, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसा बनाया, सामने वाला कार्बन, इससे दो हाइड्रोजन ऊपर की तरफ होंगे और एक हाइड्रोजन कहाँ होगा, नीचे की तरफ। दो हाइड्रोजन ऊपर की तरफ होंगे और एक हाइड्रोजन कहाँ होगा, नीचे की तरफ होगा, है ना, इस तरीके से। ऐसे पीछे वाले कार्बन पर दो हाइड्रोजन होंगे, एक नीचे की तरफ होगा, है ना। तो इस तरह से आगे वाला कार्बन तो हमको दिखाई देता है, लेकिन बैक कार्बन हमको दिखाई नहीं देता, इसलिए इसको बड़े से गोले से दिखाते हैं। तो हम मान लें कि ये फ्रंट कार्बन है, ये बैक कार्बन है, तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं न्यूमैन में। ये तो है बैक कार्बन, कौन सा है, बैक कार्बन, पीछे वाला कार्बन है, ठीक है। और फ्रंट कार्बन तो हमें सीख दिख ही रहा है। कार्बन से कितने ग्रुप जुड़े हुए हैं, यहाँ पर क्या है, कार्बन है, और कार्बन से कितने ग्रुप जुड़े हुए हैं, तीन ग्रुप जुड़े हुए हैं। कौन कौन से, तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, ग्रुप नहीं है, क्या है, हाइड्रोजन है। तो मैंने लगा दिया हाइड्रोजन, हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन। ये पीछे वाला कार्बन है, इससे भी क्या है, तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, तो ठीक है, लगा दिए। मैंने क्या पहले बनाई, हाइड्रोजन के पीछे हाइड्रोजन है, ठीक है, हाइड्रोजन के जस्ट पीछे हाइड्रोजन है, यहाँ पर हाइड्रोजन के जस्ट पीछे हाइड्रोजन है, इसलिए इनको मैंने क्या दिखाया है, पास पास दिखाया है। ये संरच, ये जो, ये जो कंफर्मेशन है ये कहलाती है ग्रसित। कौन सी फॉर्म कहलाती है, ये कहलाती है ग्रसित, इसी को बोलते हैं हम एक्लिप्स्ड। एक्लिप्स्ड फॉर्म है, ग्रसित फॉर्म, ठीक है। इसमें क्या होता है कि मान लो ये सामने वाला कार्बन है, इस पर दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, इसके जस्ट पीछे वाला कार्बन, उस पर भी दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। तो क्या तुम्हें ये है पीछे वाला कार्बन से जुड़े हुए दो हाइड्रोजन, लेकिन जब ये एक दूसरे के आमने सामने है, ये फ्रंट कार्बन है, ये दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, बैक कार्बन है, उससे भी दो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं, लेकिन क्या कर रखा है, सामने वाले कार्बन से जो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं उन्होंने पीछे वालों को क्या कर रखा है, हाइड कर रखा है, छुपा रखा है, क्योंकि जो हाइड्रोजन है वो जस्ट पीछे उपस्थित है, ये दो हाइड्रोजन है इनके जस्ट पीछे उपस्थित है। अगर मैं ऐसे दिखाऊं तो आपको दिखाई देंगे, है ना, लेकिन अगर मैं फ्रंट पे रखूं एक कार्बन और एक बैक पर रखूं तो पीछे वाले हाइड्रोजन आपको दिखाई नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे? क्योंकि सामने वाले हाइड्रोजन ने उनको धक्के रखा हुआ है, ग्रहण लगा रखा है। ऐसे वही तो कंडीशन हो गई एक्लिप्स्ड। क्या कर रखा है, ग्रहण लगा रखा है, एक्लिप्स्ड पढ़ा होगा ना, सोलर एक्लिप्स, लूनर एक्लिप्स, ग्रहण होते हैं तो पढ़ा होगा उनके बारे में, कभी जियोग्राफी वगैरह पढ़ी होगी तो, ठीक है। तो क्या कर रखा है, एक्लिप्स्ड फॉर्म कौन सी होती है, जब सामने वाले कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन्स ने और पीछे वाले कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन्स एक दूसरे को क्या कर रहे हो, कवर कर रहे हो, ठीक है, एक दूसरे के जस्ट सामने हो, जस्ट सामने हो, कवर कर रहे हैं, एक दूसरे को ढक रहे हैं, तो ये कंफर्मेशन कौन सी कहलाती है, एक्लिप्स्ड। कौन सी कहलाती है, एक्लिप्स्ड, ग्रसित बोलते हैं इसे, ठीक है। और होता क्या है ग्रसित, चलो पहले बना लेते हैं उसके बाद इनका एनालाइज करेंगे, ठीक है। तो ये होती है ग्रसित फॉर्म, ठीक है। अगर ऐसा हो मैं यहाँ पर रोटेशन करूँ, कितना करूँ, 60 डिग्री से रोटेट किया, क्या किया, 60 डिग्री से, किसको, पीछे वाले कार्बन को, बैक कार्बन को रोटेट किया 60 डिग्री से। तो मैं लिख सकती हूँ कि पीछे वाले कार्बन को कितने डिग्री से रोटेट कर रहे हैं, 60 डिग्री से रोटेट करने पर क्या होगा, मैंने इसको 60 डिग्री रोटेट किया, यहाँ से यहाँ तक का एंगल हम जानते हैं कितना होता है, 120 डिग्री होता है, है ना। यहाँ से यहाँ तक का एंगल कितना है, 120 डिग्री। मैंने कितना रोटेट किया, 60 डिग्री। 60 डिग्री में क्या होगा, ये एक दूसरे के बीच में आ जाएंगे, मिडिल में आ जाएंगे, यहाँ पर, यहाँ पर, ऐसे हो जाएगा, है ना। तो क्या होगा यहाँ पर देखते हैं, तो क्या होगा यहाँ पर, तो ये 60 डिग्री पर रोटेट होकर ऐसे आ जाएंगे, यानी मैं इसको ऐसे बनाऊं, ये थे हाइड्रोजन, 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 पीछे वाले कार्बन को रोटेट किया है तो एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ जाएगा, ये एक हाइड्रोजन आ जाएगा यहाँ। अब ये हाइड्रोजन क्या हो गए, एक स्टैगर्ड हो गए, बिखर गए, है ना। ये ऐसे था एक्लिप्स, ठीक है। मैंने क्या किया, पीछे वाले कार्बन को 60 डिग्री रोटेट किया, 60 डिग्री रोटेट किया तो ये क्या होंगे, ये इसके एक्लिप्स में आ जाएगा। ये दोनों बीच में थे, ये कहाँ आ गया, यहाँ आ गया, और ये वाला कहाँ आ गया, इनके बीच में आ गया, ठीक है। नीचे वाले हाइड्रोजन के और इसके बीच में आ जाएगा। तो इस तरह से ये वाली जो संरचना बनती है इसको बोलते हैं स्टैगर्ड। क्या बोलते हैं, सांत्रित या फिर स्टैगर्ड बोलते हैं इसे। क्या बोलते हैं, स्टैगर्ड बोलते हैं। तो एक तो होती है एक्लिप्स फॉर्म और दूसरी क्या होती है, स्टैगर्ड फॉर्म, ठीक है। इसको हम 180 डिग्री से भी रोटेट करा सकते हैं। 180 डिग्री से रोटेट कराएंगे तब भी क्या बनेगी, स्टैगर्ड फॉर्म बनेगी, ठीक है। क्या बनेगी, स्टैगर्ड फॉर्म बनेगी। तो ठीक है, अब देखते हैं। लेकिन अगर ऐसी बन रही है, कन्फर्मर्स अगर ऐसे बन रहे हैं, ये तो सम फ्रंट कार्बन है, अब 60 डिग्री से रोटेशन नहीं हो रही, मान लो 30 डिग्री से हो रही है, कितने से हो रही है, 30 डिग्री से हम रोटेट कर रहे हैं, या मान लो इसी को हमने रोटेट किया, कितने डिग्री से किया, 30 डिग्री से किया। 30 डिग्री से करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर हाइड्रोजन कहीं यहाँ रहेगा, इसका हाइड्रोजन कहीं यहाँ पर रहेगा और ये हाइड्रोजन कहीं यहाँ रहेगा। तो क्या होगा, हाइड्रोजन दूर दूर तो हुए लेकिन बहुत ज़्यादा दूर नहीं हुए, ना तो ये एक्लिप्स है ना ही ये स्टैगर्ड है। तो ये वाली कंडीशन क्या कहलाती है, ये वाली कहलाती है गॉच। क्या कहलाती है, गॉच या स्क्यू। इसी को क्या बोलते हैं, इसी को बोलते हैं हम गॉच या स्क्यू। तो होता क्या है, जब एक एक्लिप्स्ड स्टैगर्ड में ट्रांसफर होती है तो क्या होता है, या फिर ऐसे लिख लूँ अलग से कि जब एक्लिप्स से स्टैगर्ड और स्टैगर्ड से एक्लिप्स बनता है तो बीच में इनका भी निर्माण होता है, जिनको बोलते हैं हम गॉच और स्क्यू फॉर्म। कौन सी बोलते हैं, गॉच और स्क्यू फॉर्म। तो इस तरह से तीन फॉर्म बनेंगे इसमें। एक तो होगी एक्लिप्स्ड जिसमें सभी एक दूसरे को एक्लिप्स किए होंगे, ढके हुए रहेंगे। एक होगी स्टैगर्ड जिसमें सभी क्या होते हैं, एक दूसरे के एंटी पर होते हैं, यानी कोई भी किसी के सामने नहीं है, सारे हाइड्रोजन हमको दिख रहे हैं।
वो होती है स्टैगर्ड फॉर्म। और एक होती है गॉच। गॉच में मतलब थोड़ा सा डिफरेंस है, अलग अलग है, थोड़ा सा हटे हैं एक दूसरे से, लेकिन पूरी तरह से दूर नहीं हुए, यानी कि इनमें रिपल्शन अभी भी बाकी रहता है। तो इस तरह से तीन कन्फॉर्मर्स बनेंगे इसके, कौन कौन सा? स्टैगर्ड, एक्लिप्स्ड और गॉच। ठीक है, आगे देखते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं तीन, तीन वो होंगे, कौन कौन से होंगे? एक होगा एक्लिप्स्ड, एक होगा स्टैगर्ड और एक बनता है गॉच और स्क्यू। इन दोनों के मिडिल में जो क्या होगा, इन दोनों के बीच की अवस्था होगी। क्या होगी? इन दोनों के बीच की अवस्था। तो पहले क्या बनेगा? एक्लिप्स बनेगा। एक्लिप्स किसमें जाएगा? गॉच और स्क्यू में, और गॉच और स्क्यू से क्या बनेगा? स्टैगर्ड बनेगा। ठीक है, पहले एक्लिप्स्ड होगा, फिर किसमें जाएगा? गॉच और स्क्यू, गॉच और स्क्यू से क्या बनेगा? स्टैगर्ड बनेगा। अगर हम इनका एनालाइज करें, कन्फॉर्मेशनल एनालिसिस, तो इनका अगर हम विश्लेषण करें तो क्या होगा, क्योंकि यहाँ पर ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन एक दूसरे को ढके हुए हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, प्रतिकर्षण ज़्यादा होगा, क्योंकि दोनों क्या है, एक दूसरे के आमने सामने, और आमने सामने होंगे तो लड़ाई करेंगे, है ना, एक दूसरे को धक्का मारेंगे, प्रतिकर्षण करेंगे, और प्रतिकर्षण करेंगे तो ये वाली जो फॉर्म होती है अनस्टेबल हो जाती है। कैसी हो जाती है? अनस्टेबल, अस्थायी हो जाती है, यानी इसकी ऊर्जा जो होती है वो अधिक हो जाती है। ऊर्जा क्या हो जाती है? अधिक हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो हाइड्रोजन है वो एक दूसरे को एक्लिप्स कर रहे हैं, ढक रहे हैं, तो एक दूसरे में क्या करेंगे, प्रतिकर्षण लगाएंगे, और प्रतिकर्षण लगाएंगे तो ये वाली जो फॉर्म होगी इसकी एनर्जी सबसे हाई होगी। क्या होगी? सबसे हाई होगी, ऊर्जा सबसे हाई। और अगर ऊर्जा ज़्यादा होगी तो स्टेबिलिटी क्या होती है, कम होती है। स्टेबल कौन होता है? स्टेबल वही तो होता है जिसकी एनर्जी क्या हो, कम, लेकिन इसकी एनर्जी तो क्या है, हाई है, और हाई होगी एनर्जी तो फिर ये स्टेबल नहीं होगा, तो फिर ये स्टेबल नहीं होगा। तो क्या होगा, यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन एक दूसरे के क्या है, एंटी है। कह सकते हैं ये वाला हाइड्रोजन इसके एंटी है, ये वाला हाइड्रोजन इसके एंटी है, ये वाला हाइड्रोजन इसके एंटी है। तो यहाँ पर किसी भी हाइड्रोजन के बीच में प्रतिकर्षण नहीं है, क्योंकि सभी हाइड्रोजन एक दूसरे से क्या है, बहुत दूर दूर हैं, है ना, और बहुत दूर दूर हैं तो इनमें प्रतिकर्षण नहीं होगा, और प्रतिकर्षण बिल्कुल भी नहीं होगा तो ये वाली जो फॉर्म हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, सबसे ज़्यादा स्टेबल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, सबसे ज़्यादा स्टेबल, और इसकी एनर्जी जो होगी वो सबसे कम होगी। ऊर्जा क्या होगी, सबसे कम होगी। ठीक है, अगर इसकी बात करें गॉच और स्क्यू की, तो ये तो मध्यवर्ती अवस्था है, एक्लिप्स और स्टैगर्ड के बीच की मध्यवर्ती अवस्था है, बीच में बनती है। जब एक्लिप्स स्टैगर्ड में चेंज होता है तो बीच में पहले क्या बनती है, गॉच और स्क्यू। ठीक है, ना तो यहाँ पर हाइड्रोजन बहुत ज़्यादा दूर दूर है, ना ही बिल्कुल सामने है, तो प्रतिकर्षण होगा तो सही, लेकिन एक्लिप्स से कम होगा और स्टैगर्ड से क्या होगा, थोड़ा सा ज़्यादा। तो इसकी जो ऊर्जा होगी वो क्या होगी, मध्यवर्ती होती है। ऊर्जा कैसी होगी, मध्यवर्ती। ठीक है, मध्यवर्ती ऊर्जा होती है, यानी एक्लिप्स्ड और स्टैगर्ड के बीच की ऊर्जा होती है इनकी, मध्यवर्ती कहलाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि ग्रसित रूप में क्या होता है, ग्रसित रूप में आगे वाले कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन पीछे वाले पीछे वाले कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन को ढक लेते हैं, ढक लेते हैं, जिससे इनके मध्य इनके मध्य प्रतिकर्षण, जिससे इनके मध्य प्रतिकर्षण अधिक हो जाता है, प्रतिकर्षण अधिक हो जाता है। वह वह इस रूप की ऊर्जा प्रतिकर्षण के कारण, प्रतिकर्षण के कारण बहुत बढ़ जाती है, बढ़ जाती है। अतः यह अस्थायी अवस्था, अतः यह अस्थायी अवस्था होती है। ठीक है, अस्थायी अवस्था होती है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, प्रतिकर्षण बहुत ज़्यादा है हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बीच में, तो यहाँ पर जो एनर्जी होगी वो बहुत हाई रहेगी और ये वाली जो व्यवस्था है ये स्टेबल भी नहीं होगी। ठीक है, स्टेबल भी नहीं होगी। आगे देखते हैं, ये मिटा देती हूँ मैं, नोट कर लिया होगा आप लोगों ने। यहाँ लिख सकते हैं कि सांत्रित रूप में प्रतिकर्षण न्यूनतम होता है। क्या होता है? न्यूनतम होता है। अतः यह सबसे स्थायी अवस्था है, स्थायी अवस्था है। वह इसकी ऊर्जा, इसकी ऊर्जा क्या होती है? न्यूनतम होती है। स्थायी का मतलब क्या होता है? स्थायी का मतलब एनर्जी क्या होगी? कम होगी। ठीक है, इसका मतलब जो ईथेन का मॉलिक्यूल है वो हमेशा कौन सी फॉर्म में रहना पसंद करेगा? सांत्रित रूप में, क्योंकि इस फॉर्म में वो क्या रहता है? स्टेबल रहता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, अतः ईथेन का अणु सांत्रित अवस्था में अधिक समय तक रहता है, है ना। सांद्रित अवस्था स्टेबल है और स्टेबल होगी तो ज़्यादा टाइम तक टिकेगी, और ज़्यादा टाइम तक टिकेगी तो मॉलिक्यूल क्या होगा, मॉलिक्यूल हमेशा क्या रहना पसंद करता है, स्टेबल अवस्था में रहना पसंद करता है, है ना। इसके बाद बची हुई है कौन, गॉच और स्क्यू, ठीक है। तो क्या कह सकते हैं हम, कह सकते हैं कि विषम तलीय यानी कि गॉच और स्क्यू फॉर्म में, स्क्यू फॉर्म में अणु की ऊर्जा मध्यवर्ती होती है, अतः यह एक्लिप्स्ड, एक्लिप्स्ड से अधिक स्थायी होता है, एक्लिप्स्ड से अधिक स्थायी होता है, ठीक है। तो अगर हम ट्रेंड सेट करें, एनर्जी का ऑर्डर लिखें, किसका, एनर्जी का ऑर्डर या एनर्जी ऑर्डर, एनर्जी क्रम देखें तो सबसे ज़्यादा एनर्जी किसकी होगी, सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है एक्लिप्स्ड फॉर्म की, किसकी, एक्लिप्स्ड की। उससे कम होती है स्क्यू और गॉच की, और सबसे कम किसकी होती है, सबसे कम होती है स्टैगर्ड की, किसकी, स्टैगर्ड की। तो यह है एनर्जी ऑर्डर। एनर्जी ऑर्डर तो रहेगा ये, और स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या हो जाएगा, यानी कि स्थायित्व का क्रम क्या हो जाएगा, स्थायित्व क्रम, स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या हो जाएगा, इसके अपोजिट, जिसकी एनर्जी सबसे कम वो सबसे ज़्यादा स्टेबल। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होता है, स्टेबल होता है सबसे ज़्यादा स्टैगर्ड, यानी कि इथेन किस में रहना ज़्यादा पसंद करता है, स्टैगर्ड फॉर्म में रहना ज़्यादा पसंद करता है। तो सबसे ज़्यादा स्टेबल है स्टैगर्ड, उसके बाद कौन, स्क्यू और गॉच, स्क्यू और गॉच। और सबसे कम अनस्टेबल कौन सी है, सबसे कम स्टेबल कौन सी है, एक्लिप्स्ड, यानी कि जो इथेन होगा वो स्टैगर्ड में रहना सबसे ज़्यादा पसंद करेगा, और जबकि एक्लिप्स्ड में रहना बिल्कुल कम पसंद करेगा, क्योंकि एक्लिप्स्ड की एनर्जी बहुत हाई होती है, ठीक है। नोट कीजिए, फिर आगे चलते हैं जल्दी से।
अगर हम इसका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनाएं तो कैसे प्राप्त होगा? ये हम क्या ले रहे हैं? एनर्जी। इस एक्सिस पर क्या लेते हैं? एनर्जी, ऊर्जा। और यहाँ पर क्या लेते हैं हम? घूर्णन हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है? रोटेशन हो रहा है। तो हमको जो ग्राफ प्राप्त होगा वो कुछ ऐसा प्राप्त होगा, इस तरीके से ग्राफ जो प्राप्त होगा वो कुछ ऐसा प्राप्त होगा। ये है क्या है? एनर्जी सबसे हाई है। यहाँ पर क्या है? एनर्जी सबसे हाई है। तो जहाँ पर एनर्जी सबसे हाई होगी तो वहाँ पर कौन सी फॉर्म होगी? क्योंकि बताया ना ये एक दूसरे में चेंज होते रहते हैं, रोटेशन होता रहता है। तो कभी एक्लिप्स, एक्लिप्स से स्टैगर्ड, स्टैगर्ड से एक्लिप्स, एक्लिप्स से स्टैगर्ड, इस तरह से बार बार चेंज होगा। तो एक्लिप्स जो होगी तो एनर्जी क्या हो जाएगी? हाई। तो यानी कि यहाँ पर कौन सी फॉर्म आएगी? यहाँ पर रहेगी एक्लिप्स्ड, यानी कि ऐसा रहेगा, ये रहेगी एक्लिप्स्ड। तो इन तीनों ही पोजीशंस पर कौन सी फॉर्म रहेगी? एक्लिप्स्ड। यहाँ पर भी क्या रहेगी? एक्लिप्स्ड। जबकि ये क्या है? एनर्जी सबसे कम है। यहाँ पर क्या है? एनर्जी सबसे कम है। और एनर्जी सबसे कम होती है जहाँ पर, वहाँ पर कौन सी फॉर्म होगी? स्टैगर्ड, यानी कुछ ऐसी अवस्था होगी। एच यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो ये कौन सी हो गई? स्टैगर्ड। तो यहाँ पर कौन सी रहेगी? स्टैगर्ड, क्योंकि ये सबसे कम ऊर्जा की है और सबसे कम ऊर्जा की मतलब सबसे स्टेबल कौन सी फॉर्म? स्टैगर्ड फॉर्म। तो यहाँ पर भी क्या रहेगी? स्टैगर्ड। बचे क्या? गॉच और स्क्यू। वो कहाँ रहेगी? इन दोनों के मध्यवर्ती, यानी कि यहाँ कहीं ले लें, यहाँ कहीं ले लें, यहाँ पर रहेगी ये मध्यवर्ती। तो यहाँ पर क्या रहेगी? ये जो मध्यवर्ती है इन दोनों के मध्यवर्ती, ना तो एक्लिप्स, एक्लिप्स से क्या होगी? कम होगी, और स्टैगर्ड से क्या होगी? ज़्यादा। तो यहाँ पर कौन सी फॉर्म रहती है? यहाँ पर रहती है स्क्यू और गॉच फॉर्म। ये क्या रहेगी? यहाँ पर भी क्या रहेगी? स्क्यू और गॉच फॉर्म, दोनों जगह। यहाँ पर क्या है? स्क्यू और गॉच फॉर्म। कहाँ पर? इन दोनों के मध्यवर्ती। तो इस तरह से इसका एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम बनता है, जिसमें सबसे ऊपर जिसकी एनर्जी सबसे हाई है वहां पर एक्लिप्स्ड फॉर्म होगी, जिसकी एनर्जी सबसे कम है वहां पर स्टैगर्ड फॉर्म होगी, और इन दोनों के मध्यवर्ती में कौन सी होगी? स्क्यू और गॉच, यानी इन दोनों के मध्यवर्ती, इससे ज़्यादा इससे कम। तो यहाँ पर क्या रहेगी? स्क्यू और गॉच कन्फर्मेशन रहेगी। तो ये होता है इसका कन्फर्मेशनल एनालिसिस। नोट कीजिए जल्दी से, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, देखते हैं, जब देखा गया एक्लिप्स और स्टैगर्ड के बीच में ऊर्जा अंतर निकाला गया कि इसकी एनर्जी इससे कितनी हाई है, तो वो प्राप्त होता है 2.8 किलो कैलोरी पर मोल। तो यहाँ लिख सकते हैं इथेन के ग्रसित एवं सांत्रित रूप के मध्य ऊर्जा अंतराल 2.8 किलो कैलोरी पर मोल प्राप्त होता है। 2.8 किलो कैलोरी पर मोल प्राप्त होता है। यानी कि जब ये रोटेशन हो रहा होगा, जब ये रोटेशन हो रहा होगा तो ऐसा नहीं कि बिल्कुल फ्री है, कोई बाधा ही नहीं है, थोड़ी सी बाधा तो रहेगी क्योंकि एनर्जी डिफरेंस कितना निकल रहा है 2.8 किलो कैलोरी पर मोल, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, इसका मतलब कुछ ना कुछ बाधा ज़रूर रहेगी। इसको बोलते हैं हम टॉर्शनल बैरियर। क्या बोलते हैं हम? टॉर्शनल बैरियर बोलते हैं इसे हम, ठीक है, है ना। क्या मतलब होगा इसका कि कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड पर जो रोटेशन होगी उसमें कुछ ना कुछ बाधा उत्पन्न होती है। तो हम कह सकते हैं कि मुक्त घूर्णन में उत्पन्न बाधा को क्या कहते हैं? Torsional barrier. क्या बोलते हैं उसको? टॉर्शनल बैरियर, यानी कि इसको बोलते हैं मरोड़ी अवरोध, हिंदी में बोलते हैं मरोड़ी अवरोध कहते हैं, ठीक है। तो ये था इथेन का कन्फर्मेशनल एनालिसिस, जिसमें कौन स्टेबल है? एक्लिप्स्ड फॉर्म अनस्टेबल होती है, अस्थायी होती है, जबकि स्टैगर्ड फॉर्म स्टेबल होती है, ज़्यादा स्थायी अवस्था है। तो ये था इथेन का कन्फर्मेशनल एनालिसिस, ठीक है। अब हम देखते हैं दूसरा मॉलिक्यूल, देखते हैं दूसरा मॉलिक्यूल। दूसरा मॉलिक्यूल लेंगे हम, इथेन के बाद आता है प्रोपेन। किसके संरूपण लेंगे? प्रोपेन के संरूपण देखेंगे अब हम, प्रोपेन के संरूपण। प्रोपेन क्या होता है भाई? प्रोपेन होता है C H three, C H two, C H three, है ना। तो मुझे कोई दो कार्बन लेने हैं, मैं इन दोनों को ले सकती हूँ या इन दोनों को ले सकती हूँ, ठीक है। प्रोपेन में क्या होता है, एक फ्रंट कार्बन होगा, एक बैक कार्बन होगा, उसमें किन्हीं दो या तो तीन कार्बन है, तो और तीनों ही कार्बन सिंगल बॉन्ड से लगे हुए हैं, तो कोई दो कार्बन ले सकती हूँ। मान लो मैंने ये दोनों कार्बन ले लिया, पहला और दूसरा कार्बन, ठीक है। एक फ्रंट कार्बन होगा और एक बैक कार्बन। तो जो फ्रंट कार्बन है उस पर कौन जुड़े हुए हैं? तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। इस पर कौन जुड़े हुए हैं? तीन हाइड्रोजन। और इस कार्बन को मैंने बैक मान लिया तो इस पर कौन जुड़े हुए हैं? दो हाइड्रोजन है और एक सी एस थ्री ग्रुप है, दो हाइड्रोजन और एक सी एस थ्री ग्रुप। तो अब मैं यहाँ पर इथेन में तीनों हाइड्रोजन लगाए थे ना बैक कार्बन पर, अब मैं एक हाइड्रोजन की जगह कौन लगा दूंगी? सी एस थ्री ग्रुप। कि यहाँ से एक हाइड्रोजन हट गया, उसकी जगह कौन आ गया? सी एस थ्री आ गया, और क्या बन गया? प्रोपेन बन गया। तो बिल्कुल जैसे हमने इथेन में किए थे बिल्कुल उसी तरह से हम डायरेक्ट यहाँ पर कन्फर्मेशनल एनालिसिस देखेंगे। तो देखिए बनाते हैं, ठीक है, तो ड्रॉ कर लेते हैं कैसे करेंगे, जैसे हमने किया था। ये फ्रंट कार्बन है, ये बैक कार्बन है, ठीक है। तो ये बना लिया हमने बैक कार्बन और ये रहेगा हमारा फ्रंट कार्बन। फ्रंट कार्बन पर कौन है? तीन हाइड्रोजन लगा दो भाई, तीन हाइड्रोजन। और बैक कार्बन पर कौन है? बैक कार्बन पर है एक तो है दो हाइड्रोजन, यहाँ से लगा दो। बैक कार्बन पर कौन है? दो हाइड्रोजन है और एक कौन है? सी एच थ्री है। एक कौन है? सी एच थ्री है, ठीक है। तो ये इस तरह से ये फॉर्म जो कहलाएगी, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, ये वाली फॉर्म कौन सी कहलाती है? यही फॉर्म कहलाती है हमारी ग्रसित। इथेन में एक बार देख लिया तो अब तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ग्रसित यानी कि ये क्या है? एक्लिप्स्ड। जो भी हमको डिटेल में पढ़ना था हमने इथेन में देख लिया। यहाँ पर कौन है? हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के सामने होगा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन को हाइड करेगा, तो इनके बीच प्रतिकर्षण, यहाँ पर भी प्रतिकर्षण, इन दोनों के बीच, यहाँ तो हाइड्रोजन और सी एच थ्री है, इनके बीच तो और भी ज़्यादा प्रतिकर्षण होगा, तो इसकी ऊर्जा क्या होगी? इसकी ऊर्जा जो होगी वो उच्च होगी और कैसा हो जाएगा ये? अस्थायी, यानी कि ये जो मॉलिक्यूल होगा वो इस अवस्था में रहना नहीं चाहेगा क्योंकि इसमें प्रतिकर्षण बहुत ज़्यादा है। तो क्या होगा यहाँ पर? रोटेशन होगी, रोटेशन होगी, ठीक है। मान लो कितने डिग्री से रोटेट किया? 60 डिग्री से किया। कितने? 60 डिग्री से किया। तो हमको क्या प्राप्त होगा? जैसे हम 60 डिग्री से रोटेट करेंगे तो ये था हमारे पास एच, एच और एच, ठीक है। 60 डिग्री से रोटेट किया पीछे वाले कार्बन को, किसको किया? बैक कार्बन को। ये जो हमारा बैक कार्बन है इसको किया रोटेट, सॉरी, बैक कार्बन को क्या किया? रोटेट किया 60 डिग्री। तो ये 120 डिग्री का एंगल होता है, तो 60 डिग्री कहाँ आएगा? इसके कहीं बीच में। तो मान लो सी एच थ्री ग्रुप कहाँ आ गया? ये आ गया, ठीक है, ये आ गया सी एच थ्री, यहाँ आ गया एच, यहाँ आ गया एच, ठीक है। ये क्या आ गया? सी एच थ्री, ये आ गया एच और एच। ये इसकी कौन सी फॉर्म कहलाएगी? ये इसकी फॉर्म कहलाएगी सांत्रित। क्या कहलाएगी? सांत्रित अवस्था, यानी इसको बोलेंगे स्टैगर्ड। इसकी एनर्जी क्या होगी? अब ये सभी हाइड्रोजन एक दूसरे से दूर हैं, सी एच थ्री हाइड्रोजन से दूर है, तो इनके बीच में प्रतिकर्षण क्या होगा? मिनिमम होगा, मिनिमम रिपल्शन होगा, और मिनिमम रिपल्शन होगा तो ये स्थायी, ये कैसी हो जाती है अवस्था? स्थायी होगी। और इसकी ऊर्जा क्या होगी? ऊर्जा होगी निम्न, यानी कि सबसे कम। तो ये सबसे स्थायी होगी, इसकी ऊर्जा सबसे ज़्यादा होगी। इसके बीच में क्या आएगी? एक स्क्यू और गॉच फॉर्म भी आएगी, जिसकी एनर्जी क्या होगी? ज़्यादा होगी। या फिर ऐसा मान लें, पहले गॉच और स्क्यू देख लेते हैं, उसके बाद इसको लगाएंगे, बीच में आती है ना। तो 60 से ना करा के मान लो हम 30 डिग्री से करा रहे हैं रोटेट, कितने से करा रहे हैं? 30 डिग्री। तो 30 डिग्री यहाँ पर अगर 60 डिग्री हुआ है तो 30 तो यहाँ रह जाएगा ना, तो ठीक है लगा दो। यहाँ पर क्या है? सी एच थ्री, यहाँ हो जाएगा एच, यहाँ हो जाएगा एच। तो होगा क्या? दूर तो हुए लेकिन इतने दूर नहीं हुए, अभी भी इनके बीच में प्रतिकर्षण लगेगा, प्रतिकर्षण लगेगा। ये कौन सी फॉर्म कहलाएगी? स्क्यू या गॉच फॉर्म। कौन सी है? स्क्यू या गॉच फॉर्म, इसी को बोलते हैं विषमतलीय संरूपण। क्या है ये? विषमतलीय संरूपण। इसकी ऊर्जा कैसी होगी? ऊर्जा होगी मध्यवर्ती, यानी कि एक्लिप्स्ड से तो क्या होगी, ये जो एक्लिप्स्ड है इसकी ऊर्जा तो बहुत ज़्यादा है, इसके कंपैरिजन में यहाँ पर प्रतिकर्षण थोड़ा तो कम हुआ, प्रतिकर्षण कम होगा तो ऊर्जा भी थोड़ी सी कम होगी, तो इसकी तुलना में ये क्या है, ज़्यादा स्थायी है। और रोटेशन करेंगे हम फिर से पीछे वाले कार्बन को 30 डिग्री से, तो क्या हो जाएगा, ये ग्रुप बिल्कुल ही अलग अलग हो जाएंगे, है ना। यहाँ आ जाएगा सी एच थ्री, यहाँ आ जाएगा एच, यहाँ आ जाएगा एच। तो अब जो इनके बीच में प्रतिकर्षण हो रहा था वो तो बिल्कुल घट गया, प्रतिकर्षण बिल्कुल मिनिमम रह गया। तो ये कौन सी अवस्था है? ये अवस्था है सांत्रित। कौन सी है? सांत्रित, इसी को बोलते हैं हम स्टैगर्ड, ठीक है। मिनिमम रिपल्शन है, सबसे कम रिपल्शन है, तो सबसे ज़्यादा स्थायी होगी। कैसी होगी? स्थायी होगी। और इसकी ऊर्जा कैसी होगी? ऊर्जा होगी निम्न, ठीक है। तो यानी कि जो प्रो, ये जो प्रोपेन लिया है हमने, प्रोपेन मॉलिक्यूल है, वो किस अवस्था में रहना ज़्यादा पसंद करेगा? स्टैगर्ड अवस्था में, क्योंकि ये क्या है, स्थायी है, इसकी एनर्जी सबसे कम है, तो जो स्टैगर्ड मॉलिक्यूल होगा वो इसमें रहना ज़्यादा पसंद करेगा। और क्योंकि ये रोटामर्स है तो एक दूसरे में क्या होते रहते हैं, इंटर कन्वर्ट होते रहते हैं, परिवर्तित होते रहते हैं, क्योंकि सिंगल बॉन्ड के अलोंग रोटेशन पॉसिबल होता है। तो ये है किसके? प्रोपेन के संरूपण। किसके संरूपण है? प्रोपेन के संरूपण है ये। नोट कीजिए, नोट कीजिए जल्दी से, फिर आगे चलते हैं। और अगर यहाँ पर अगर हम टॉर्शनल बैरियर की बात करें, यानी कि एक्लिप्स से जब ये स्टैगर्ड में जाएगा तो कुछ ना कुछ तो बाधा उत्पन्न होती है, अवरोध उत्पन्न होता है, उसकी जो एनर्जी है, यहाँ पर टॉर्शनल एनर्जी जो होती है उसको क्या बोलते हैं हम? टॉर्शनल बैरियर बोलते हैं, मरोड़ी अवरोध। और उसकी कुछ ना कुछ एनर्जी तो होगी, यानी कि जो इन दोनों के बीच में ऊर्जा अंतराल होगा उसी को क्या बोलते हैं हम? टॉर्शनल एनर्जी। तो इसकी टॉर्शनल, टॉर्शनल एनर्जी कितनी होती है? 3.8 किलो कैलोरी पर मोल होती है। कितनी होती है? 3.8 किलो कैलोरी पर मोल होती है। सॉरी 3.8 नहीं, 3.3, 3.3 किलो कैलोरी पर मोल होती है। क्या कहलाते हैं इसको? हिंदी में बोलते हैं मरोड़ी ऊर्जा। क्या है ये? मरोड़ी ऊर्जा। यानी कि यहाँ से यहाँ तक जाने में जो अवरोध उत्पन्न होता है, यानी कि इनके बीच का जो ऊर्जा अंतराल है वो कितना होता है? 3.3 किलो कैलोरी पर मोल। ये बढ़ गया ईथेन की तुलना में, ये क्या है, थोड़ा सा ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि ईथेन में सारे हाइड्रोजन थे, जबकि यहाँ पर क्या है, एक हाइड्रोजन और एक सी एच थ्री ग्रुप है, और सी एच थ्री क्या होता है, बड़ा साइज का होता है, हाइड्रोजन क्या होता है, छोटे साइज का होता है। तो इनके बीच में जो प्रतिकर्षण होगा वो ज़्यादा लगेगा, इसलिए यहाँ पर टोर्शनल एनर्जी जो है, जो मरोड़ी अवरोध है, उसकी वैल्यू थोड़ी सी बढ़ जाती है, उसकी एनर्जी कितनी हो जाती है, 3.3 किलो कैलोरी पर मोल, जबकि एथेन में कितनी थी, 2.8 किलो कैलोरी पर मोल थी। ठीक है, इसका मतलब बड़ी तो है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं बड़ी है, क्योंकि हाइड्रोजन और सी एच थ्री के बीच में रिपल्शन है। ठीक है, तो इस तरह से हम प्रोपेन के कन्फॉर्मर्स देखते हैं। अब देखेंगे हम ब्यूटेन, नेक्स्ट ले लेंगे हम।
ब्यूटेन के कन्फॉर्मर्स की बात करेंगे। अगला जो होगा हमारा वो ब्यूटेन के कन्फॉर्मर्स हैं, ठीक है। और ब्यूटेन और साइक्लोहेक्सेन, आज हमने इथेन और प्रोपेन कवर किए, ब्यूटेन और साइक्लोहेक्सेन हम अगले वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। अभी के लिए थैंक यू।